डीडी किसान बदलते भारत की शान राष्ट पराधारित परिकल्पना पर हमारे कारिक्रम में हम बात करते हैं कि कैसे हमारा देश स्वस्त रहे आज के कारिक्रम में हम बहुत ही महत्पोन विशे लेकर आए हैं जिहां आज हम बात करने वाले हैं M-POX जिसे हम Monkeybox के नाम से भी जानते हैं विदेशों में इसके कई केस आए हैं और इसको लेकर डब्ली एचो काफी कम फीर है इसलिए बहुत आवशक हो जाता है कि हमारे देश में अभी से हम सतर हो जाए यहां आपको ये भी बता दे कि लगातार इसको लेकर विश्वस्तर पर सावधानिया बढ़ती जा रही है क्योंकि इस बीमारी के चलते मौते भी हुई है अगर इसके संक्रमन की बात करें तो इसका संक्रमन काफी तेजी से फैलता है इसके घाव से फैलता है और इसे काफी हद तक कहा जाता है कि चिकन पॉक्स जैसे ही इसके लक्षन होते हैं उसी तरह की बीमारी होती है लेकिन उससे कम खातक है फिर भी ऐसे में सावधानी बरतना बहुत आवशक है वहीं अगर हम बचाव के बात करें तो मास्क पहन कर अगर आप रखेंगे तो भी काफी हद तक आपका बचाव होगा इसके साथ ही जो गर्वती महिला है उन्हें विशेश ध्यान रखने की आवशकता है तो आज हम इसे विशेश पर चर्चा करेंगे कि मंकी पॉक्स क्या है क्यों हमारे देश में अभी से ही इसको लेकर अवेशनेस पहलाने की आवशकता महसूस की जा रही है और इसके लक्षन को कैसे पहचाना जाए लक्षन आने की स्तिती ना आए इसलिए बचाव क्या होने चाहिए इस पर भी आज हम विस्तार से टर्चा करेंगे आपके सवालों का हमें इंतिजार रहेगा सबसे पहले आईए नज़र डालते हैं आज के विशेश पर इस विशेश को बहतर तरीके से समझते हैं और फिर लेंगे आपके सवाल और इसके लिए आपको बताएंगे हमारा टोल फ्री नंबर तो आई नज़र डालते हैं आज के विशेश पर जो है मंकी पॉक्स, एम पॉक्स जिसे आप जानते हैं कारण लक्षन और उप्चार तो विशेश के बारे में आप जान चुके हैं और अगर आप संपर करना चाहते हैं इस बीमारी के बारे में कुछ जाना चाहते हैं तो आप हमें हमाई टोल फ्री नंबर पर call कर सकते हैं, हमाई toll free number आप note कर लें, 1866, दूसर नमबर भी देखें, 1866, एक तीन शुने, एक तीन शुने, च्छेक, toll free है, यानि इन पर आपका कोई शुर्प नहीं लगेगा, तो बहुत आवशक है सतर्क रहने की, सावधान रहने की, क्योंकि अक्सर जब हम बिमारियों के स अंदर में बात करते हैं, तो यही लाइन हमारे जहन में आती है, कि precaution is better than cure, यानि सावधानी इलाद से बहतर है, इसलिए इस बिमारी से जुट हुए कोई भी सवाल है, कोई भी आशंका है, तो जरूर आप हमें कॉल करें, और आपके सवालों की जवाब देने के लिए, हमा स्वागत है आपका कारिक्रम में, और आप प्रोफेसर है, कंसल्टिंट है, मेडिसिन विभाग सर्पदर जिंग अस्पिताल दिली में, और आज कर जो हमारा विशे है, उसके बारे में बताएंगे कि किस तरह की अप्रोच इसको लेकर पूरे विश्वस्तर पर अपनाई ज सर आपका भी बहुत-बहुत स्वागत है कारिक्रम में, तो हम होमियोपैथी की अप्रोच क्या है, उसको भी समझने का आज प्रयास करेंगे स्वस्त किसान में, तो बहुत-बहुत स्वागत दोनों में मानुका, और आए अप कारिक्रम की शुरुआत के साथ ही सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की उस रिपोर्ट पर जो की हमें एमपॉक्स यानि मंकी पॉक्स को और बारीकी से समझने में मदद करेगी नमस्कार किसान मित्रों, मैं हूँ आपकी AI एंकर भूमी आज हम एक महत्वपूर्ण और हाल ही में चर्चा में रहे रोग मंकी पॉक्स के बारे में जानकारी देंगे मंकी पॉक्स, जिसे अब M-Pox भी कहा जाता है, एक वायरस से फैलने वाली बीमारी है यह रोग स्मॉल पॉक्स के समान लक्षन उत्पन्न करता है, लेकिन यह स्मॉल पॉक्स की तुलना में कम खतरनाक है इसके बावजूद मंकी पॉक्स का प्रभाव व्यापक है और यह दुनिया के कई देशों में फैल चुका है इस स्थिती को देखते हुए विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने इसे अंतरराष्ट्रिय चिंता का सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल घोशित किया है मंकी पॉक्स के सामान्य लक्षणों में बुखार, सिर दर्द, मान स्पेशियों में दर्द, पीठ दर्द, लिम्फ नोड्स में सूजन, ठंड लगना, ठकावट, गला खराब होना और त्वचा पर रैशिस शामिल है यह लक्षण स्मॉल पॉक्स के लक्षणों के समान होते हैं, लेकिन कम गंभीर होते हैं गर्भवती महिलाओं को इस बीमारी से विशेश सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि अगर मां को मंकी पॉक्स हो जाता है, तो यह गर्भ में पल रहे बच्चे तक भी फैल सकता है इससे बचाव के लिए कुछ सरल उपाय किये जा सकते हैं मास्क पहनें, घावों को ढखें, हाथों को बार-बार धोएं और लोगों से कम संपर्क में रहें ये कदम आपके और आपके परिवार के स्वास्थे को सुरक्षित रखने में मदद करेंगे नमस्कार, मैं हूँ कृष अब हम मंकी पॉक्स के इलाज और संभावित जटिलताओं के बारे में जानेंगे मंकी पॉक्स आमतोर पर दो से चार हफ्तों में ठीक हो जाता है इसके इलाज में रैश को देखभाल में रखना, दर्द को मैनेज करना, जटिलताओं को रोकना और एंटी वाइरल दवाओं का उपयोग शामिल है टेको विरिमैट जैसी एंटी वाइरल दवाएं मंकी पॉक्स के इलाज में सहायक हो सकती हैं हालां कि कुछ संभावित जटिलताएं भी हो सकती हैं जैसे सेकेंडरी इन्फेक्षन, माध्यमिक संक्रमन, न्यूमोपणों की सूजन, सेपसिस, खून में संक्रमन, एंसेफलाइटिस, मस्तिष्क की सूजन और दृष्टी की हानी इसलिए अगर आपको मंकी पॉक्स के लक्षन महसूस होते हैं तो तुरंत चिकित्सा सहायता प्राप्त करें और नियमित जाँच कराएं मंकी पॉक्स से बचाव के लिए टीका करण करवाना और शारिरिक संपर्क से बचना भी महत्वपूर्ण है सही देखभाल और सतरकता के साथ इस बीमारी को नियंत्रित किया जा सकता है और आपकी सेहत को सुरक्षित रखा जा सकता है यह थी मंकी पॉक्स के बारे में पूरी जानकारी कृपया अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और सुरक्षित रहें धन्यवाद तो ये थे हमारे एंकर AI एंकर भूमी और AI एंकर कृष्ट जिन्होंने मंकी पॉक्स के बारे में एतनी महत्वपून जानकारी आप तक सरल तरीके से पहुचाई और आए चर्चा के शुरुआत करते हैं और आप हमें कॉल जरूर करें अगर आप नंबर नहीं नोट कर पाएं तो नंबर लगातार हम टेलिविशन स्क्रीन पर आपके लिए फ्लैश करते रहेंगे जहां से आप नंबर नोट कर सकते हैं और अपने सवार M-Pox के बारे में जो अच्छी बात है कि हमारे देश में अभी इस बीमारी ने से नहीं लगाई है इस बीमारी को किस तरीके समझा जाए धन्यवाद अंजू जी आपने बहुत relevant question उठाया कि M-Pox और Monkey Pox में difference क्या है मैं आपको शुरू में ही बताना चाहता हूं कि ये बीमारी विश्विस तर प विश्व के दूसरे कंट्री में यहां तक की यूरोप में और अमेरिका में फैल चुकी है यह अच्छी बात है कि अभी तक हमारे कंट्री में नहीं आई है और हम लोग पूरी तरह से इसके रोख्थाम की पूरा व्यवस्था कर रहे हैं M-Pox इसका नया नाम है पहले इसको नहीं रखेंगे उसके बात से M-Pox का नाम M-Pox कर दिया है इसमें दो ही डिफरेंस नहीं है M-Pox वही है जो M-Pox आजकल हम लोग करक नाम से जानते हैं तो यह मैं आपको बताना चाहता हूँ अच्छी बात है कि हमारे कंट्री में अभी नहीं आई है लगे हम लोग ने इसक कि जो अभी तक स्थिति नहीं है वो नहीं आए हमने पहले वी जिस तरह की स्थितियां देखिया हमारे देश ने कैसे विपरीत स्थितियों में बहुत अच्छे से चीजों को सम्हाला और डिल किया एक हमारे दर्शक है उनसे बात करते हैं विपिन है जिन्होंने सागर से के पहले दर्शक है विपिन जी पहुत वागत है आपका स्वास्क्रिसान में बताया है जी नमस्कार विपिन जी क्या सवार है आपका हाँ जी बताया है विपिन जी क्या सवाल है आपका भारत में अब इतने केसे मिल रहे हैं या फिर इतना गंबीरता से लेनी क्या वाथ शकता है अगर अपने यहां कि बात की जाए और क्या सिर्फ अब्देट हैं और पर कुछ साउधना भी बढ़त नहीं चाहिए जही बहुत अच्छा सवाल है आपका विपिन जी तो आपने पहले पहला सवाल तुन करे था कि इस विशा को लेकर हम इतने गंभीर कियों जब कोई केस है नहीं जैसा कि हमने बातचीत की और दूसरा यह कि साफधानी कैसे बढ़ते सर यह अच्छी बात है कि यह एमपॉक्स हमारे इस देश में अभी तक नहीं आया है लेकिन जैसे आपने पहले भी देखा आपका पास्ट एक्पीजेंसी की बहुत सारे इंफेक्शन जो विश्विस तर पर फैलते हैं वह भारत में आई ही जाते हैं हम लोग पहले से इसकी तैयारी करनी चाहिए है दूसरा आपका प्रश चोटा भाई है वायरस जो इंफेक्शन है वो थोड़ा डिफरेंट है लेकिन उसका मैनिफेस्टेशन उसके लक्षन वगरा सब काफी कुछ हद तक स्मॉल पॉक्स से ही मिलते जुलते हैं इसमें शुरुवात ऐसी होती है गला खराब होना वुखाराना बॉडी में दर्द सुगेर हमें बताते है सर ऊदे फैलते है आस तो ज्यादा तर बीबारी जो है यह फैलता है आसपास के साथ के पट्रेमिनेिशन से टच के आने में इसके अलावा भी धोपाडी फ्लूइड होते हैं सलाइवा या और बाडी फ्लूइड होते हैं उनके एक दूसरे से टच करने से फैलते हैं तो इस अगर प्रिकॉशन में अगर घर में कोई इस तरह का हो एम पॉक्स केस तो इसको थोड़ा सा सेपरेट रखें और उसके साथ इतना ज्यादा मिले जो लेना तो ये बिमारी नहीं फैलेगी क्योंकि ये स्मॉल पॉक्स से काफी क्लोजली रेजेंबल करती है लेकिन स्मॉल पॉक्स के कमपेरिजन में ये कम सीरियस होती है जी अब डॉक्टर मातुर मैं आप से जाना चाहूंगी कि जैसे कि सर ने बताया कि हमने पहले भी देखा है कि इस तरह के इंफेक्शन जो अंतिराश्टेस तरह पर होते हैं कि दबेपाओं आई ही जाते हैं और तो इसके लिए हमारे जो दर्शक है इनका भी सवाल लगबग वही था कि हमें क्या करना चाहिए मतलब क्या इसका कोई टीका करन भी है कैसे इसे हम बच सकते हैं इस पर किस और इस तरह की इंटरनेशल फ्लाइट बहुत से लोग लेते हैं तो रिस्क है कि यह इंफेक्शन इस तरह हमारे देश में भी आ सकता है तो अभी यह अच्छी बात है कि अभी तक यह वायरस हमारे देश में नहीं मिला है बट हमें प्रिवेंशन पे जरूर ध्यान देना प है तो यह बहुत जरूरी है कि हाईजीन एटिकेट्स लोग ध्यान में रखें जैसे कि कुछ सिंपल चीजें हैं जैसे कि खासते समय चीकते समय मूझ को कवर करना टिशू से और यह तो आपके वैसे भी एटिकेट्स का पार्ट है कि यह जनरल मेजर्स हैं और किसी को अगर बुखार है रैश है और उसके गला खराब है वो चीक रहा है तो वह बहतर है कि वह अपने आप को आइसोलेट करें और दूसरे लोग उसके कॉंटेक्ट में नहीं आएं दूसरा कुछ हैबिट्स होती हैं जैसे कि हाथ मिलाने की हैबिट्स तो ऐसी हैबिट्स को हम ज्याद साहत होगी है जै बिल्कुल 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 सही बताया आपने सर कि हम बहुत सारे अब देखे कोई सीमाय नहीं रहे गई हैं अब सेक्रो इंटरनेशनल फ्लाइट्स रोज उड़ती हैं तो ऐसे में बहुत आवश्यक है कि कम से कम वो लोग जो बाहर जाते हैं उन्हे बाहर जाते हुए भी ध्यान रखने की आफशकता है और जब देश आए तो सर मुझे लगता है पहले भी हमने देखा है कि किस तरीके से ऐसे इंट्रेक्शन हमारे देश में आये तो उन लोगों के लिए भी कोई सला रहे गी आपी तरफ से प्रिवेंशन का तो मैंने भी बातचीत किया डॉक्टर माथूर ने भी बताया कि थोड़ा आप जो पेशेंट इस तरह का है जिसमें ज़रा सा भी सुस्पेशन है उससे आप मिले जो लेना और उसको थोड़ा सा आईसोलेट करें अलग करें उसको और उसके बारे में जब लेब इन्वेस्टिगेशन से कंफर्म हो जाए तो उसका ट्रीटमेंट वगरा से शुरू करेंगे एक एक कॉलर है रशीदा है जिन्होंने मंद्रपितर से में कॉल किया है जी रशीदा जी स्वागत है आपकर स्वस्किसान में बताईए क्या सवाल है रशीदा जी मुझे स जो खा कुछ भी नीए तो यह चो आवागा नकी जोड़ों से खूजा लो जी में असक्वाशन कराईए क्या हो सकता है यह जो किसी तरह का इन्सक्षम हो सकता है जैसे ने बताया मुझे बुखार नहीं तो क्या यह जो मौन सुन में देख रहे हैं मौश्टर बहुत है यह क ज六तरुकी जेला तक फजला कि इनको चैरे पर ऑज राद खुजला चलती है। उसको देख यूद्या है इसे बारिश का मोसम है तो फंगल इंसिडेंस काफी जाधा है। जिस fairness के लंग्ष correct इनको उसे थे जाफे उस्तरुके इनको तो दंग से उसको एक्जामिन करके उसका टीटमेंट शुरू करतेंगे इस बात की चांसे कम है कि यह बीमारी M-Pox है क्योंकि M-Pox में रेश होना जरूरी है और इन्होंने अभी बताया नहीं कि इनके चेरे बेर बसले खुझली होने की बार-बार टेंदेश्ट है पस-पस किसान में बताए क्या सवाल है नमस्याफर मेरा नाम नंद शुरू मिश्ड़ा बारबंकी से बताएं मैं जाना यह चाहता हूं जो मंच्छी पार्स है इसके लिए बचाव लिए जिसे जो मीटर की दूरी मुह में मार्स जरूरी क्या है जो हो मजबूरी तो इसी दशा में जो सावधानियम बच्टेंगे इससे कितना लाव मिलेगा और दूसरी चीज किसे जो मच्छर होते हैं वो मच्छर दूसरे से काड़ करके दूसरे पर पहुंचाते है तो इनकी भूमिका कैसी रहेगी अब इसरी जो जो भी बड़का होसी है तो उसके बीज में किसे को खासी आ रहे है किसे को जुखाम हो गया तो उससे बूरी कैसे बनाए जिससे लिमारी से मच्छे रहें जे डॉक्टर माथूर आप इस पर कुछ कहना चाहेंगे इनोंने काफी मेजर्स वैसे ही बता दिये हैं तो यह बिल्कुल ठीक बात है शुरू में तो यह मंकी पॉक्स एनिमल से जैसे मंकी या रैट्स या डॉक से हुआ बट अब हुमन टी हुमन ट्रांसमिशन का भी पॉ अगर कोई चीक रहा है तो जरूरी है कि वह अपने मुझ को नाक को कवर करें जैसे इनका अगला सवाल था इससे जोड़कर जोनन का था कि क्या अभी हम जानते हैं कि मच्छर काफी हो गए इस वच्छर के काटने से भी क्या होती है सबसे ज़्यादा महत्पूर बात यह है कि जो रैशे होते हैं चकते होते हैं उनसे जो सिक्रीशन होते हैं डिस्चार्ज होते हैं वो अगर टच करते हैं दूसरे स्वास्त आदमी को तो उसमें फैलने के मैक्सिनम चांस अब जो मुझे लगता है जैसे कोवीड के टाइम प सबसे ज़्यादा चांस होते हैं सिक्रीशन जो डिस्चार्ज होते हैं उन चकतों से और रैशे से उससे होता है तो उसको अगर आप गलती से टच भी हो जाए आपके बॉडी में या आप अपने किसी नियर एंडियर की नर्सिंग कर रहे हैं तो इमीजेटली आप उसकी सफ स्वास्स नहीं हो रहा है तो जो यंग लोग है उन्होंने तो कभी सуना भी नहीं होगा स्मॉलपाउस के आज क्योंकि एरैडिकेट हो चुका है लेकिन उनसे ऊपर की उमर के लोगों ने स्मॉलपाउस अपनी लाइफ में जरूर देखागा उसमें भी हम लोग यही प्रि मॉनिका जी आपकी आवाज ने आ रही है और अगर आपने टेलिविजिन को वॉल्यूम पर किया है तो कि पे आप म्यूट कर दें मेरी लड़की को भी है ना खुछली होती है और खुछली होती है छोटी-छोटी से आचा कहा पर इस शरील के किस भाग में होती है हलो जी आपकी आवाज अब आरही है हाँ बेलकोल आप से मॉनिका जी हम यहाँ पर अनुरोद करना चाहेंगे टेलिविजिन को पहले म्यूट कर ले आप हमारी बात्चित फोन से सुन सकते हैं जब बात पूरी हो जाए उसके बाद आप जवाब सुनने के लिए टेलिविजिन है पिर से अनुर्क कर सकते हैं है लड़गी को छोटी चोटीविजिया होती है जी ठीक है और इसको कुछ ले भी होती है और यह खिसके कारण हो जाएगी ओर क्या इलर्टी है कि मंगी फॉकस है ज film किसी भाग में हो जाती है जो बतारह रहे हैं पुनक्षिका पूर्म हो जा अच्छा, ठीक है, सर कुछ आप पूशा चाहते हैं, ये जो आपने बताए हैं, लक्षर इसके चांसे कम हैं कि ये एमपॉक्स होगा, क्योंकि वर्षा रितु में इंफेक्शन, सुपरफिशियल, स्किन इंफेक्शन काफी हद तक होता है, तो ये बच्चों में होता है, एक निकलती है, उसी के सेक्रेशन से दूसरी, उसी के आसपास फुंसी होती है, तो इसके चांसे कम हैं कि ये एमपॉक्स है, ये हो सकता है, बैक्टीरियल इंफेक्शन हो और जो बड़ी आसानी से ट्रीट किया जा सकता है, इसमें आपको किसी डॉक्टर से सलाह लेनी है, वो आपको हो सकता है एंटिवाटिक दें और लोकल लगाने के लिए भी कोई एंटिसेप्टिक क्रीम वगर आदें, तो ये मेरे ख्याल में तीन-चार-पांस दिन में बिल्कुर ठीक हो जाएगा, लेकिन सबसे जादा वही वाली बात है कि सफाई सुथराई जो एक बार हो इदर मंकी एंपॉक से जोड़ करके देखे, ये सिर्फ आपको अवेर करने के लिए आपको जागरू करने के लिए एक हमारा प्रयास है कि जो स्तितियां दूसरे देशों में हैं वो हमारे देश में ना है, तो इसलिए आप इसे इतना इसको लेकर इतना गंभीर ना हो, गं इसकी इन्वेस्टिगेशन कैसे होने चाहिए, क्योंकि हमारे दर्शकों को यहां पर मुझे लगता थोड़ा सा ठीक से तस्वेर क्लियर नहीं हो पारे है कि और किस किस तरह के लक्षन हो सकते हैं, तो यहां पर इन्वेस्टिगेशन होना और यह जान पाना कि कैसे यह देख लेंगे, इस बिंदू पर में बात करेंगे, छोड़े से प्रेक के बाद. सिर्फ डीडी किसान पर. सिर्फ में इसको लेकर काफी सतरक्ता बढ़ती जा रही है, और सरकार अभी से ही इसको लेकर तमाम प्रयास कर रही है, कि यह स्थिद्या हमारे देश में नहीं हो, इसलिए आप भी जागरुक रहे हैं, तो सर अब आप से मैं जाना चाहूंगी, कि जैसे अभी कुछ दर्श हो जाते हैं, तो इसकी इन्वेस्टिकेशन, यानि जाचे क्या है, कैसे इसे सही दिशा में इसका इलाज हो, जो भी समस्या हमारे दर्शकों को अगर किसी तरह की होती है, जै सर, रॉक्त मात, पहले तो यह फेक्ट बताना ज़रूरी है, जो सर ने भी बताया, कि अभी तक केस बारत में, इंदुस्तान में, जब हम बार बार कह रहे हैं इस बात को, तो जो भी लोग यह कह रहे हैं, कि मेड़े फोरा या फंसी हो गई, क्या यह एमपॉक्स है, तो अभी क्योंकि केस डिटेक्ट नहीं हुए है, तो यह समभाबना इस तरह नहीं लगाई जा सकती है यह एमपॉक्स है, दूसरा एमपॉक्स के सिंटम यह होते हैं कि बुखार हो गया और चकते हो गए, चकते काफी संख्या में हो सकते हैं, पूरे शरीर को इनवाल्व कर लेते हैं, लेकिन वो हाथ पैरों में हतेलियों पे, तल्वों पे इन पे और प्राइवेट पार्स पे इन पे जादा होते हैं, और चकते काफी डीप होते हैं, इन में पस भी बन सकता है, प्लस मरीज के कुछ गिल्टियां भी डवलप हो सकती है, और गला कराब होना, यह अगर इंफेक्शन हो गया, सूपरड़िट इंफेक्शन तो वो दर्द भी कर सकता है, और उसके साथ उस और हाथ हतेलियों पे तल्मों पे इन पे चकते जादा हो सकते हैं, और गिल्टियां हो जाना, जो इस टाइप के लक्शन अगर आते हैं, तो ही हम सस्प्थेक्शन कर सकते हैं, ड़्टर तर पाठी जांच है किस किस तरह की होंगी इसमें, इसको जांच करने के लिए इसको हम लोग स्वाब स्टिक से क्लेक्ट करते हैं, और उसको फिर हम लोग एक इन्वेस्टिकेशन होता है, जिसे हम लोग PCR कहते हैं, पॉलीमरेज चेन रियक्शन, उसमें देखते हैं कि वाइरस उसमें ग्रो कर रहा है कि नहीं, ये बहुत स्पेस्विक टेस्ट है, और ये एक AGM-ND body देखते हैं जिससे यह बताता है कि यह recent infection है M-pox का, तो यह दो बड़े important investigations हैं जो specifically आपको बताएंगे कि यह बीमारी M-pox है या नहीं, इसके साथ मैं एक चीज और बताना चाहता हूँ कि M-pox जो है acute onset illness है, जैसे एक दो लोगों ने कहा कि पिछले दो महीने से फंसिया निकल रही है या पिछले दो साल से खुजली हो रही है, यह चीज M-pox नहीं हो सकती है, M-pox हमेशा दो या चार पांच दिन की चीज होती है, उसका incubation preceded जो होता है, तीन से पास दिन या साथ दिन तक होता है, अगर infection आप में M-pox का आया है, तो उसके manifestation इमीजेटली जैसा हम लोगों ने अभी अभी डिसकस किया है, वो जब होंगे, rashes वगारा होंगे, इसलिए आप बिल्कुल इस बात में मत घबराएं कि अगर किसी को दो महीने से या तीन महीने से फुंसिया नकल वही है, तो वो M-pox होगा, यहां पर आपसे में यह भी जाना चाहूंगे, जैसा कि जो भी संक्रमन होता है, जो भी वाइरस होता है, उसका एक life circle होता है, और जैसा कि आपने बताया कि इसको manifest होने में 4-5 दिन लग जाते हैं, इंक्यूबेशन पीरिट जो होता है, उसका उसमें 4-5 दिन लग जाते हैं, और तब आपको प्रॉमेंट ले, मतलब बहुत ही सीधे तोर पर आपको उसके लक्षन, उसके चीज़े दिखाई देंगे, यहां पर यह भी जाना आवश्यक हो जाता है, कि क्या हमें इसका कोई आप शक्तर रहती है, क्योंकि हमने पीछे देखा ऐसे इंफेक्शन हुए हैं, जब अपने एक लाइफ साइकल के बाद आपकी बॉड़ी के जो प्रतिरोधक शमता है, वो ठीक हो जाता है, तो क्या इसमें भी ऐसा ही हम हो सकते हैं, रोक थाम और इलाज बहुत जरूरी है, मैं आपको एश्रेंस के तौर पर एक बार बता दूँ कि हमारे सब्दर जंग स्पताल में अभी से हम लोंने एक दो वाड इसके लिए एर मार्क कर रखे हैं, कि अगर कभी M-Pox का कोई केस आएगा, तो हम इसको इस वाड में आईसूलेट करेंगे, उनके लिए रूम्स बन हम लोग इसको प्रिवेंशन की स्टेज पर ही टैकल करना चाहेंगे और उस पेशेंट को इमेजेटली आईसूलेट कर देंगे, नहीं बात इन्वेस्टिगेशन में अगर वो पॉस्टिव आता है, कि जैसा कि आपने शुरू में एंकर साहब से सुना था, कि इसकी एक दो हैं, वो दी जा सकती है, और प्रिवेंशन के लिए वैक्सीन वगरा भी दी जाते हैं, लेकिन वैक्सीन आजकल जनरल पॉब्लिक को नहीं दी जा रही है, सिर्फ एक सर्टेन ग्रूप हैं जिनमें इसकी जादा होती है, जो जादा चांसे हैं कि उनको ये इन्फेक्शन हो स होती है, उसमें ये वैक्सीन दी जाती है, तो सर क्या इसका टीका गरण भी है हमारे देश में हो रहा है, अगर कोई अपनी ही इच्छा से इसका टीका लगाना चाहता है, तो क्या है ये वीवस्था भी? इसके अप्सक्ता है? इसके लिए अलग से टीका नहीं है, जो स्मॉ कॉल पॉक्स का जो अटिविटी का है वो इन दुनिया की बहुत लिमिटेड लैब्स में ही अविलेबल है अगर उसको रिजर्व में रखा गया है अगर ज़िए बीमारी फैलेगी तो हम लोग उसका प्रोडक्शन बढ़ाएंगे और लग लग जहों पर बाटेंगे उसको ए आप सुन पा रहे हैं मुझे देवांशी नो हमारे ने फोरेटाइप में कि अपर बार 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 बखालन लोटकी आता है एक वार फिर से बताईए स्वालिए हमारे चरीन में अपर पर जाता था एक दम से और इस दम और सीवरा आज जाता और आवाज बहुत जास दख जात ठीक है आपके उम्र कितनी है यह बताए एच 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 बहुत पधाई आपको दिवांच जी कि इतने जागरूख है हमारे बच्चे कि खुद कॉल करके पूछ रहे हैं कि अगर ऐसे सिम्टम्स हैं तो क्या करना चाहिए बेरी गुड तो सर जैसे बता रहे हैं क इसको बेक्टियर इनफैक्श एंन हो रहे हैं और रिकरियंट बेक्टियरран ul wartsिए उन्फेक्श हो रहा है उसकी वदे से फोड़े सी ए हो रहे है और इस केस में हमें ये भी देखना होगा पीरसनल हाईजीन क्यूंकि बच्चे है तो तो परसनल हाईजीन कितनी ही रखत है ह हैं अपना मरलब साफ सुतरे रहते हैं नाते हैं रोज नाते हैं यह सब देखते हैं कि यह किस वज़े से इनको यह बार-बार इंफेक्शन हो रहा है और अगर हम इसको एक्जामिन करके इनके लक्षनों को एनेलेसिस करके इनको हम प्रॉपर होमेपेथिक ट्रीटमेंट दे स हैं जिससे इनकी यह बार-बार इंफेक्शन होने की टेंडेंसी भी कम हो सकती है तो यह एक तो अलग समस्या है जिसके बारे आपने बदा रहा है तो होमेपेथिक का भी ट्रीटमेंट आप इसमें ले सकते हैं दीवान जी और सर एक चीज़ में और भी जाना चाहूंगे ज काफी पैड रही बीमारी तो होमेपेथिक इसमें क्या प्रोच है इस वो इसे किस तरीके से देखता है इसका किस तरह से ट्रीटमेंट करता है देखे होमेपेथिक उपचार जो है मरीज के लक्षणों पर आधरित होता है और मरीज के लक्षण जो होता है उसकी जो इम्यू काफी कारगर होती है अगर प्रॉपर चैन किया जाए और जहां तक एंपॉक्स की बात है एंपॉक्स की सिवेरेटी ज्यादा भी हो सकती है डिपेंडिंग अपॉन की मरीज की इम्यून रिस्पॉंस कितना है अगर मरीज पहले से बहुत कमजोर है उसको डेबिलिटेटिंग इलनेस हुई है और वो इम्यून कॉंप्रमाइज है तो यह इंफेक्शन सिवेर होगा ठीक है जी डॉक्र पाटी अब एक और काफी मैं कहूंगी इंपॉर्टेंट पॉइंट ह खासतर पर जो गर्वती महिलाए हैं उनके लिए किसी भी तरह का इंफेक्शन बहुत खतरनाक हो जाता है वो ऐसी स्तिती में है जब वो उस तरह की कोई दवाए भी नहीं ले सकती है तो जब हम एमपाक्स की बात करते हैं तो यहां पर विशेशत तरह पर गर्वती महिलाए जो पहले से ही काफी साथधानया भरती है और इस तरह कि जब हम आशंकाय देख रहे हैं तो उन्हें और क्या करना चाहिए क्योंकि उनके पेट में पल रहे हैं बच्चे पर भी इसका प्रभाव हो सकता है यह मदर से बच्चे में ट्रांस्मिट हो रहा है यह हमनों ने स्ट जिल बर्थ हुई और एक नौल बर्थ बच्चा हुआ लेकिन अगर गर्ववती महिला को इस पास का स्पिशन हो या उसके घर के आसपास महले में आसपास इस बीमारी का कोई केस हो तो उसको फोरण आप हटा लीजे वहां से क्योंकि अगर यह बीमारी उस गर्ववती महिल चोटे चोटे आपके च्छाले पर जाते हैं मुग के अंदर हथेलियों पर यहां बर फैल जाते हैं तो ऐसे बच्चे भी काफी संक्रमन के प्रति हम जाते हैं कि बहुत आसाने से उसकी जद में आ जाते हैं और इस तरह का इंफेक्शन पहले हमारे देश में चल रहा है मुग के अंदर च्छाले पड़ जाना और हातों में और पैरों में रेश डवल अजाता है अलाग कि M-PoX से अगर आप पेर करोगे तो यह रेश इतने डीप नहीं होते हैं और इंफेक्शन इतना सिवेर नहीं होता है जितना कि M-PoX है M-PoX थे तोड़ा सिवेर इंफेक यह जो समस्या है जो हम इंपॉक्स की बात कर रहे हैं जब यह गंभीर होती तो गंभीर तक किस तर तक जा सकती है क्योंकि हमने जैसे की रेपोर्ट में भी बताया कि 200 से ज्यादा ऐसे केसिस रहे हैं जो की जिनकी बृत्ती हो गई विदेशों में जो अलग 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 देशों में जो इन्फेक्शन पहला है तो इसमें इसके गंभीर स्थिति कब तक हो सकती कहां तक पहुंच सकती है क्योंकि जो आपने बताए कि इसका लाइफ सैकल ऐसा है जो अपना सैकल पास सुनी होगी उन्होंने इसके complications गिनायत एंकफिलाइटिस हो सकती है मेनिंजाइटिस हो सकती है लंग्स का involvement होगा तो फिर नियुमनाइटिस हो सकती है इसी तरह से कई vital organs जो body के होते हैं अगर आपकी प्रतिरोधक छमता immunity कम है तो यह infection जो है यह virus जो है उन vital organs को hit कर सकता है और उनका infection और उनके complications दो सकता है तो अगर एक normal healthy आदमी है adult है तो उसमें इतने घबरानी की बात नहीं है यह infection अपने आप self limiting होगा अपने आप ठीक हो जाएगा लेकिन extremes of ages young children या 60-65 years के बाद के व्रद लोग जो है उनमें infection ज्यादा फ्लेयर अप कर सकता है और यह complications भी हो सकते हैं इनी cases में हम लोग फिर इंसका जो treatment available है वो देते हैं routinely हम लोग इसको treat नहीं कर रहे हैं antiviral दबाओं से शिरीश है कॉर दर्शक जिन्हों नहीं में मध्यप्रदेश से कॉल कि और देखें बहुत सारे कॉल सारे आज हमारे पास इस विशय के बारे में लोग जानना चाहते हैं तो सिरीशी बताइए क्या सवाल है आपका लो जी इस रिश्टी बताया सवाल क्या है यह आपकी अवास झिजान को निया है पिर एंब अपर होती तल्वों में और आज पशली प्रवों के लिए उपर कितने दिन से हो रही है कि इसमें पस भी निकलता है हाँ उसमें से निकलता है हाँ जैसे मैंने बताया कि एंपॉक्स जो होता है बहुत ही शौर्ट डुरेशन का होता है यूजरी दो तीन हफते से अगर फुंसी निकल रही है तो यह एंपॉक्स के चांसे इसमें बहुत कम है यह मुस्ट लाइकली जैसे डॉक्टर माथू ने भी बताया यह बैक्टिरिय इंफेक्शन का इलाद बहुत इजी है तो मेरी एडवाइस यही है कि आप किसी स्किन स्पेशलेस या किसी इंटर्नल मेटसिन स्पेशलेस से मिले और मुझे लगता है कि आराम से एंटिवाटिक से ट्रीट किया जा सकता है लेकिन साथी साथ उतना ही महत्वपूर्ण यह है और क्योंकि अब मौनसून का समय चल रहा है बारिश है कई जगे पर हम देखते हैं जल भराव भी हो जाता है उसे भी हमारे कई लोगों के साथ हमने देखा है कि पैरों में ऐसे इंफेक्शन होना छाले होना फुनसिया होना यह आम बात हो जाती है तो साफ सफाई तो आपक साफ सफाई रखनी है इसके अलावा अगर हम बात करें चोटे बच्चों के और बुजर्गों की क्योंकि हमने पहले विसके बारे में दिसक्स कि है कि उनके इम्मुनिटी कम होती है प्रतिरोधक शमता कम रहती है तो उनको लेकर हमें कितना सतर्क रहने क्यावशकता है यह बहुत इंपॉर्टन कॉश्चिन है बिकाज ऐसे एक्स्ट्रीम साफ ही जैसे कि अभी सर ने बताया कि बहुत चोटे बच्चे और बहुत बुजर्ग इनमें इम्म्यून रेस्पांस वीक होता है और जो बच्चे या तो इनफेक्शन ऐसे हो गए जैसे कि मीजल्स हो गई जैसे काफी कमजोर हो गया या वजन कम हो गया तो ऐसे बच्चे की इम्मिनिटी कम होती है अगर ये इनफेक्शन का शिकार हो गया तो इलनेस काफी सिवेर होती है और इसी वज़े से ऐसे केसिस को ऐसे लोगों को दूर रहना चाहिए किसी भी सोर्स ऑव इनफेक्शन से त कि आसपास अगर किसी को बुखार है और रैशे निकल रहे हैं चकते हो रहे हैं और उसके गल्टियां बन रही है वो खांस रहा है चीक रहा है तो ऐसे छोटे बच्चों को उनसे दूर करें और बहुत एल्डरली है वो भी ऐसे वरीजों से दूर रहना चाहिए सो देट प्रिवेंशन ही बेटर है और यह अगर जानकारी होगी लोगों में तो लोग पहले प्रिकॉशन लेंगे और यह बहुत ही इंपोर्टेंट स्टेफ है जे जे अब मैं डॉक्र त्रिपाठी आप से जाना चाहूंगी जैसे कि तो बात होगी कि हमने उम्र के हिसाब से दैना आजित में से परत कर ली चौन गाटां प्रिवार जो है जिन्होंने शामली उत्वर्देश से में कौल किा अजीजी बताए क्या संट आपका अप को आप मुझे सुन पा रहे हैं मुझे क्या सब्स्टा मुझे आ या चिरिकशिती मतंस्तन आपका मस क्ये развитiveness ये है कि हम करो बहुत अच्छी बात है अपने अपने म्यूट कर दिया टेलिविजन को जी बताएं जी मैं पहले दो नमस्कार मैं अजीत कुमार शामली उपे से भी लोग करता हूं जी स्वागा थे अपका हमारा क्या हुआ है फैटराइटिस्टी की समश्य थी और दो महीं कोर्स पूरा हो चुगा है गोर्मेंट की तरब से जो दोवाईया चलती है ना तो अभी क्या हो रहा है शरीर पे चेहरे पे फूंसिया निकल रही है और शरीर पे खाज खुझिली सी होती है और थोड़ा ज्यादा आते हैं इसका समधान चाहिए दमाना दो महीने का कोर्स किस चीज का था यह हपाटाइटिस सी का एक पर संद रीकवरी हो चुकी है बहुत अच्छी बात है आपको मैं कंगरेचिलेट करना चाहता हूं क्योंकि हपाटाइटिस सी का ट्रीटमेंट आजकल बहुत सक्सेस्फुली होता है क्योंकि आज से चार-पान साल पहले यह दवाईया नहीं थी जो आपको दी गई है इस समय आप उससे बिल्कुल एश्योर रहें कि अब आपको दुबारा हेपेटाइटिस सी नहीं होगी नहीं तो आज से पान साल पहले जब यह दवाईया नहीं थी तो इसका क्योर पॉसिबल नहीं था और धीरे हेपेटिक फिलिवर लिवर फिलिवर होता रहता था दूसरी बात यह कि जो रेशे हैं दवाईया तो आगा आपके बंद हो चुकी हैं उसका साइड इफ्रेक्शन कोई और हो सकता है जैसा कि मैं इतनी बराबर बार-बार कह रहा हूं कि रेशे के रिजिन का बहुत सारे होते हैं बैक्टिरियल इंफेक्शंस होत जो अभी तक हम लों ने डिसकस नहीं किया है, कि M-pox का infection जो है, वो प्रॉमिस्पॉस लोगों में ज्यादा मिलता है, मतलब जो लोग है multiple partners होते हैं, और especially जो unnatural sex करते हैं, तो उनके private parts में rashes ज्यादा होंगे, oral areas में भी होंगे, तो इस बात का पूरी तरह से ध्यान रहें कि करें, अगर आप multiple partners के बास जाएंगे, तो ये infection आप में ज्यादा होगा, ये बात मैं आपको पुरी तरह से बताना चाहता हूँ, जी जी, प्रॉकर, तो देखे, बहुत जारी बात है आज चर्चा में निकल कर सामने आई है, और हमें पूरी उमीद है कि हमारे दर्शकों न पनी रहे जैसे की अभी हम सुरक्षित हैं, फिलान एक छोड़ा सब ब्रेक लेंगे, कहीं मज जाएगा, देखते रहे स्वस्त के साथ। कैसा रहेगा आगे बाजार, बताएंगे मंडियों के जानकार, देखिए मंडी खबर, सोंवार से शनिवार शाम पाँच बजे, सेफ दूरदर्शन किसान चैनल पर ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है, आप देख रहे हैं स्वस्त किसान, आज के स्वस्त किसान में हम बात कर रहे हैं, एम पॉक्स के बारे में, और एक बार फिर से मैं यहाँ पर दर्श्रकों से कहना चाहूंगे, कि M box हमारे देश में नहीं है और इसलिए बहुत जरूएथ है कि हम जागरुक रहें हम यह पर आपको किसी तरह से यह बताने की कोशिश नहीं कर रहे हैं कि कितना यह खतरना कि कितना घातक है बलकि हम आपको aware कर रहें इसलिए घबराने की आवशकता नहीं है चलिए बाचित को एक बार फिर से हम बढ़ाते हैं आगे डॉक्ट दुरी पार्टी मैं आपसे यहां जाना चाहूंगे क्योंकि हम देखते हैं कि जब भी कोई इस तरह का इंफेक्शन संकुर्पन हमारी शरीर से होकर गुजरता है हमारी शरीर की प्रतिरोधक शमता जो है उस है उसको टाइड ओवर कर लेती है खतम कर देती है लेकिन इसके लॉंग टर्म से क्या होंगे यह आगे चलके अगले एक दो तीन साल में पता चलेगा लेकिन अभी तक जो स्टेडी किया गया है अफ्रीका के कॉंटिनेंट पे तो यह काफी सालों से था तो उसमें ऐसा कर रहे हैं कि इसका जो जो कविड इनफेक्शन जो है बनक्स पे सब चछोडता है हाट पे भी छोड़ता है तो उसक बना रहे हैं तो उसी तरह स zacology और रहे हैं तो गोंनोगों पूरी उमीद है कि इसको षवला दे्गे लेकिन अगर आएगा तो उसका हम आपर श्रींड हो चाले वगारा उसी के तरह के होते हैं, लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि स्मॉल पॉक्स के कंपरेजन में यह सीरियस कम है, सीरियस कम है और इसका ट्रीटमेंट और इसका रिकवरी जो है उससे बेटर होगी, जी जी, डॉक्टर माथुर मैं आप से जाना चाहूँगी, जब हम ओवराल फिटनेस की बात करते हैं, स्वास की बात करते हैं, तो वहाँ पर हम लाइफ स्टाइल को बहुत महतु देते हैं, हमारा खान पान कैसा ह होना चाहिए, इसे भी हम बहुत गंभीरता से लेते हैं, क्योंकि एक स्वस्त शरीर जो है, वही किसी भी तरह की बीमारी से लड़ सकेगा, तो ये डारेक्टली तो इससे जुड़ा नहीं है, लेकिन फिर भी ओवराल हेल्थ के लिए, और आप स्वस्त रहें, कोई अगर आ जैसे कि हम देखें, हमने काफी कॉलर्स बता रहे थे कि उनके अकसर फोड़े फंसी हो जाते हैं, मैं उसके एक्जामपल लोगा बार बार हो जाते हैं, तो हम देखना पड़ेगा कि कुछ ऐसी कंडिशन है, जैसे डाइबीटीज है, अगर डाइबीटीज कंट्रोल में नह लड़ने की शमता भी है, मरीज की, वो कम होती है, तो ऐसे मरीज को अगर कोई इनफेक्शन होता है, तो वो सिवेर होता है, तो यह बहुत जरूरी है कि प्रॉपर डाइट, एकसरसाइज, यह इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, हेल्थ में, और ऐसे इनफेक्शन को का अगर आता भी है, तो आपका शरीर उससे लड़ने के लिए सक्षम हो, और यह तभी संभव है, जब आप इन सभी बातों का ध्यान देंगे, अब एक कॉलर है, उनसे बात करते हैं, हलो, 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 गुरुदास जी हमाई साथ, राजस्तान से फोन लाइन पर, हम बता हैं कैसा वारे गुरुदास जी आपका, सर्दी जुकाम और बुखार है, आपकी आपकी बात हम समझने पारें, पूरी बात, सर्दी जुकाम और बुखार आप ये बता रहे हैं, आंटी जुकाम और बुखार, सिर्दर्द भी है, ठीक है, सर्दी जुकाम बुखार जो कि इस बीमारी के भी कुछ लक्षन हैं, तो मुझे लगता है कि उसी से जोड़कर इसे देख रहे हैं, और हम जानते हैं कि अभी बहुत फीवर भी चल रहा है, वारिल इंफेक्शन भी चल रहे हैं, क्या बताना चाहेंगा? तो जिस तरह के लक्षन ही बता रहे हैं, ये सीजनल डेफिनिटली वारिल इंफेक्शन हो सकता है, जिसका इलाज सिम्टोमेटिकली हम कर सकते हैं, और जैसे कि इनको सर्दी जुखाम बुखा रहे हैं, तो ये जरूरी है कि ये तोड़ा अपने आपको आइसोलेट करें, सो द होमेटिक चिकसक से अगर ये सला लेते हैं, तो इनका इलाज संभव है, और बहुत जल्दी ही इनको इनको इनफेक्शन से ठीक है जा सकता है, जे, अब तर पार्टी आप भी कुछ बताना चाहेंगे, ने, हाँ, बिल्कुल सही का, डॉक्तर मातुर ने, ये तो आपके हैं, तो होमेटिक की इलाज करिए, उसका आराम से इलाज वहां संभव है, अगर आप ऐलोपैथी की इलाज करते हैं, एलोपैथी में कुछ दवाईयां हैं, ज्यादा तर सिम्टोमेटिक होती हैं, क्योंकि ये सेल्फ लिमिटिंग डिजीज है, और तीन-चार-पांस दिन म हमारे हैं, पद्धितियां हैं, आयलोपैथी तो है ही, और होमेटि भी है, और जिसे भी आपको लाब हो, जिसे फायदा हो, आप उसे अपना सकते हैं, अब रोग्टिती पार्टी में आपसे जाना चाहूंगे, अगर हम एक कुछ रिकाइब करें और इसे हमें एक और हलिलि करेाइश में नहीं आया है, हम लोग फोरी फोरी तैयारी कर रही है, जैसे मैंने का यउम्हेएं अपने एस्पताल का एक्जांपल आपको दिया, सारे बड़े असपताल गवर्मेंट में इसकी तैयारीय चल रही है, जैसे यह आएगा हमारे कंट्री में हम řो इसको ड़ा स बस आपकी जिम्मेदारी यहीं बनती है कि अगर इस तरह का कोई पेशिंट आये तो उसको आईसोलोइट करें, अलग कंपने में रखें और उससे अलग रहें, नर्सिंग करना तो आपके लिए जरूरी है, आप उसको बिल्कुल छोड़ नहीं सकते, लेकिन नर्सिंग करने के हैं, जब आप सरहदों से लांकरी बिमारी दूसरे देशों में जाती है, तो उसका अपने एक प्रोटुकॉल भी रहता है, आप जैसे अगर किसी भी वैक्ति में इसके सिम्टम से खाई देते हैं, अगर उन्हें लगता है कि यह सिम्टम तो पहला उसका क्दम क्या होना चा अगर यह पॉस्टिव आता है, तो फिर वो जो है अपने हायर अथॉर्टी को इन्फर्म करता है, उसको आइसोलेट करता है, बलकि यह देखा जाता है कि इसको इन्फेक्शन लगा कहा से, अगर इंटरनेशनल ट्रैवल से हुआ है, तो वहां से सोर्स उसका निकाला जाता ह है, तो और जितने भी लोग उसके साथ है, उनके ऊपर ध्यान दिया जाता है कि उनको कहीं ऐसा तो नहीं है, अभी इंटरनेशनल गाइडलाइन इसकी पब्लिश नहीं हुए है, तो एर ट्रैवल वगरा जो है, बाहर जाना आ या बाहर से यहां आना, उस पर कंट्रोल नही है, आपको आइसोलेट हो जाना है, प्रोटोकॉल फॉलो करना है, तो एक बाहर हमाई दर्शकों को फिर से बता दे कि यह उस तरह की गंभीर नहीं है, दूसरी हाथ है, कोविट का इंफेक्शन सांस से फैलता था, खासी से फैलता था, अगर आप जैसे कहा थोड़ी सी दू है, जैसे में फोन लगाया है, अनिल जी स्वागत है, आप का स्वस्क्रसान बताई क्या सवान चराना है, टेलेविज़न को, टेलिविजन को मीट कर लीजित, पहले, आप, म्यूट कर रहा है, मैम जी, हाँ, आप सवाल बताएए, यह मै यू करें यह मेरे अना 70 किलो बिजन तो अपने तो अपना जवाब खुदी दे दिया अनकंट्रोल डायविटीज से तो वजन कम ही होगा आप सबसे पहले इलाज कराईए अपने डायविटीज का फिर आपका वजन बिकुल नॉर्मल होने लगेगा बिल्कुल देखे माथुट साफ आपने भी कहा भी था कि अगर किसी भी विमारी के लिए बहुत जरूरी है कि आगर आपको डायविटीज है और हमारा देश तो इसे बहुत जरूरी है कि आप इसे बिल्कुल रखे आप क्या कहना चाहेंगा इसके बार ये बिल्कुल ठीक बात है इनको थोड़ा सेंसिटिव होना पड़ेगा अपनी डायविटीज को लेके उसके मैनेजमेंट को लेके ये बहुत से लोगों में युथा होता है ले और अपने खान पान और अपनी लाइफस्टाइल पर बहुत ध्यान दे अगर यह प्रॉपर मैनेज करेंगे अपनी डाइबीटीज को तो इस तरह का वेट लॉस इनको नहीं होगा और आगे फ्यूचर इंफेक्शन से की रिस्क पी कम होगी और सर्थ यह तो एक बात करेंगे आखी है वह आईज पर पढ़ता है और बिल्कुल आपने सही बताया कि इसका अफर पढ़ता है जाहे वह किड़नी हो चाहे हो हमारा रेटीना हो हमारे आईज हो और बहुत से स्ट्रक्चिर में जैसे कि हमारे आई का एक्जामपल ले लीजे शुरू में तो इतने लक्षन नहीं आएंगे तो मरीज शायद इतना घंबीर नहीं होता है लेकिन जब उसको विजन में दिक्कत होगी और वो डॉक्टर के पास जाएगा तो हो सकता है कि वो काफी एडवांस दे जो तो ऐसी स्तीती से बचने के लिए उसको चाहिए कि अपनी डाइबिटीज को श पूरी बात्चीत थी जिसमें हमने एमपॉक्स के बारे में आपको बताया तो आप जागरू करें सतर करें बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्र माथूर आपका भी और डॉक्टर पाटी जी आपका भी बहुती विस्तार से बहुती सदल तरीके से आप हमारे दर्शकों को आप चाहते हैं किसी विशयर पर हम स्वस्त किसान लेकर आए तो आप अपने ये बात हम तक पहुंचा सकते हैं इमेल कर सकते हैं स्वस्तकिसानLive.gmail.com ये हमारा इमेल आइडी जिस पर आप अपना फीडबैक, अपनी राय, अपना सुझाव या फिर आप हमें बता भी सकत हैं कि इस विशयर पर हम कारिक्रम लेकर आएं तो इसी के साथ ही यहां हम आपसे इजाज़त लेंगे और चलते-चलते हमारी यही कामना है कि आप स्वस्त रहें, मंगल रहें और दूरदर्शन किसान के साथ बने रहें, नमस्कार उम्मीदें नए भारत की महीने के आखरी रविवार का रहता है बिजार ब्रम पुत्र के घाट से हमारी यही कामना है